तो उसका जवाब भी बेमिसाल तरीके से सुनना पड़ेगा। जो सवाल है जनता के बीच में जो गूंज रहा है, तो भाजपा को सीधी चुनौती है, हिम्मत है तो इसका जवाब दें। मोदी जी के शासनकाल नौ साल देश को कर दिया बदहाल। गरीब, मजदूर, किसान, नौजवान और पहलवान सबका है बुरा हाल। नोटबंदी को बनाकर ढाल जनता को किया बेहाल, लेकिन भाजपा हो गई पूरा मालामाल। अच्छे दिन का सपना ना हुआ साकार, कुछ तो शर्म करो मोदी सरकार।
भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल के हुए पूरे नौ साल और भाजपा बता रही है इसे बेमिसाल। वहीं जेडीयू ने हवन किया और कहा कि जो भारतीय जनता पार्टी बेमिसाल बता रही है तो जनता का बुरा हाल है। कई सवाल पूछे हैं। अब आरजेडी भी जो है हाथों में कागज लिए हुए हैं। आरजेडी के प्रवक्ता हैं mrityunjay tiwari. क्या लिखा है इसमें हम आपको पढ़ के बताते हैं। भाजपा मोदी जी सरकार के नौ साल, जनता का गूंज रहा है सवाल। और ये भी सवाल लेकर ही खड़े हैं, इनसे भी जानेंगे क्या है ये सवाल। ये इन लोग इन्होंने भी सवाल बनाकर रखे हैं, पूछ लेते हैं क्या है आपके सवाल। हालांकि भाजपा तो बेमिसाल है।
देखिए, भाजपा भाजपा वाले कह रहे हैं अपने शासनकाल को नौ साल बेमिसाल, तो उसका जवाब भी बेमिसाल तरीके से सुनना पड़ेगा। जो सवाल है जनता के बीच में जो गूंज रहा है, तो भाजपा को सीधी चुनौती है, हिम्मत है तो इसका जवाब दें। मोदी जी के शासनकाल नौ साल देश को कर दिया बदहाल। गरीब, मजदूर, किसान, नौजवान और पहलवान सबका है बुरा हाल। नोटबंदी को बनाकर ढाल जनता को किया बेहाल, लेकिन भाजपा हो गई पूरा मालामाल। बजरंगबली भी समझ गए इनकी चाल, कर्नाटका में संजीवनी ही दिया निकाल। अपनी छवि चमकाने का रहता पूरा ख्याल, लेकिन देश की पहलवान बेटियों का नहीं पूछेंगे हाल चाल। जनता समझ गई है भाजपा का चाल, जांच एजेंसियों का विपक्षी पार्टियों के लिए ही सिर्फ हो रहा गलत इस्तेमाल। नकली अहंकार, तानाशाही व्यवहार, जुमलेबाजी की बौछार, छल कपट व झूठ की बहार। नमामि गंगे, स्मार्ट सिटी, सांसद लेंगे गांव गोद, पंद्रह लाख आएंगे खाते में, दो करोड़ नौकरी, सबका खुल गया पोल। अब बेमिसाल का झूठा क्यों पीट रहे ढोल। पूंजीपतियों से प्यार, गरीबों पर किया अत्याचार, सोते रह गए चौकीदार, लुटेरे देश से हो गए फरार। महंगाई अपरंपार, अर्थव्यवस्था का बंटाधार, समाज में दरार, लोकतंत्र किया तार तार। अच्छे दिन का सपना ना हुआ साकार, कुछ तो शर्म करो मोदी सरकार। 2024 में जनता करेगी ऐसा कमाल, भाजपा हो जाएगी बेहाल। इस शासन काल को किसी भी कीमत पर नहीं कहा जा सकता बेमिसाल। ये है, ये है भाजपा को जो पीट रहे हैं ढोल अपने नौ साल के शासनकाल को बेमिसाल कहकर, उसका जवाब।
जवाब तो ठीक है तिवारी जी, आपने तमाम बातों को कहा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हमारे शासनकाल में नौ, वो गिनवा भी रही है कि नौ साल हुए हैं तो नौ उपलब्धियां गिनवा रही है।
अरे हम तो ये पूरे चीज़ों को, सवालों का गीत श्रृंखला ही बना दिए है। हिम्मत तो दे जवाब, चुनौती है। ये सारे चीज़ों का यहाँ तो बना हुआ आपके सामने। आप बताइए कि जनता के बीच में जाइए और ये सवाल गूंज रहा है कि नहीं, पूछिए। तो ये कौन सा बेमिसाल, इनका तो ऐसा हार बेमिसाल होगा चौबीस में कि याद रखेगी भाजपा।
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि आप लोग भी तो यहाँ सत्ता में हैं, आप लोग क्या कर रहे हैं?
हम लोगों ने रोजगार का भरमार, नीतीश तेजस्वी की सरकार, आप देख रहे हैं चारों ओर रोज कैबिनेट में नौकरियों के लिए ही हस्ताक्षर हो रहे हैं।
भाजपा
इसलिए यहाँ तो काम हो रहा है, रोज रोजी रोजगार की बात हो रही है, महंगाई कम हो रहा है। पहले इनका सवालों का जवाब देना कि कहाँ हुआ नमामि गंगे, कहाँ स्मार्ट सिटी और कहाँ संसद लेंगे गांव को गोद। ये बहुत सारे सवाल हैं जिसका इसमें जवाब है, जनता पूछ रही है।
चलिए, जनता पूछ रही है और सीधे तौर पर आरजेडी के प्रवक्ता mrityunjay tiwari थे हमारे साथ। सीधे उन्होंने अपने तमाम सवालों को एक कविता के माध्यम से रखा है। होगा क्या, क्या कुछ जवाब निकल कर आता है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, ये तो देखने वाली बात होगी। बड़ी news4nation के साथ नमस्कार।